हेलो, मेरी आवाज़ उम्मीद करती हूँ आप सब तक आ रही होगी। नमस्कार, अ वेरी गुड इवनिंग। मैं हूँ Story वाली जयश्री सेठी, Story Ghar से, और आज मैं आप सबके सामने हूँ, आप सबके सामने रूबरू हूँ। उसका क्रेडिट, उसका श्रेय जाता है Integrated Volunteers Network और IJ Kakehashi services private limited को। उन्होंने ये खूबसूरत मुहिम शुरू की है जिसके तहत कोविड के चलते वो घर घर तक कहानी लेकर जा रहे हैं फेसबुक के माध्यम से। और इसी मुहिम के चलते आज मुझे मौका मिला है कि मैं अपनी कहानी आपको सुनाऊं। तो ये कहानी शमीम पदमसी ने लिखी है और तुलिका पब्लिशर्स ने इसे प्रकाशित किया है। ये कहानी खाने के बारे में है। यस, फूड, लजीज, स्वादिष्ट, जायकेदार, चटकारेदार, मसालेदार, लबाबदार, हाय हाय। पर कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, जैसे कि लैला की उंगलियां, यानी कि भिंडी। <laughs> ऐसे क्या देख रहे हैं आप? और ज़रूरी है कि आपको भी ऐसी कोई खाने की चीज़ होगी जो बिल्कुल पसंद नहीं होगी, क्योंकि I believe that everybody fuss about food, if not always but sometimes. तो जैसे कि मुझे भिंडी पसंद नहीं है, हाँ बाकी सारी चीज़ें पसंद हैं। तो आज की जो कहानी है इसमें है ऐसा ही एक राजकुमार जिसके खाने को लेके थे नखरे हजार। तो जैसे कि हर कहानी शुरू होती है ऐसे ही ये कहानी शुरू होती है। बहुत पुरानी बात है, एक बड़ा सा राज्य था जिसमें एक राजा था, एक रानी थी और एक था राजकुमार। बॉन्डापल्ली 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 बॉन्डापल्ली, एक राजकुमार मचाई जिसने खलबली, नहीं था जी वो कोई बाहुबली। बांडापल्ली बांडापल्ली बांडापल्ली। जी हाँ, तो एक था राजा, एक थी रानी और एक था राजकुमार जिसके खाने में थे नखरे हजार। चाहे बना हो बैगन का भरता या कोफ्ता मलाईदार, ये यही कहता बार बार, नहीं नहीं नहीं। कभी सूंघ के खाने को एक तरफ सरका देता तो कभी हल्का सा चखता और कहता नहीं खाना। राजा रानी को दूसरी तरफ खाने का था बड़ा शौक जी। सुबह नाश्ता खत्म होता नहीं था कि रानी शाही खान सामे से कहती, आज दोपहर में क्या बना रहे हो? दोपहर का खाना खत्म ही होता था तो राजा शाही खान सामे से कहते, आज शाम की चाय के साथ क्या बना रहे हो? शाम की चाय खत्म हुई नहीं कि रात के खाने की चिंता सताने लगती थी। तो राजा रानी तो बहुत थे खाऊ, पर उनका ये राजकुमार बहुत ही था नखरीला। अब जब खाता नहीं था तो कमजोर हो गया। अब एक दिन रानी के दिल को बहुत चोट लगी, उसे लगा अति हो गई। दंदनाती हुई शाही रसोई में गई और शाही खान सामे इस पे दहाड़ी। शाही खान सामे का नाम था लच्छन मियाँ, और लच्छन मियाँ से जाकर उन्होंने कहा, देखो लच्छन मियाँ, कल कुछ ऐसा बनाना जो राजकुमार को पसंद आए। अगर नहीं हुआ ऐसा तो कहीं तुम्हारी गर्दन आफत में ना आ जाए। शाही खान सामे यानी कि लच्छन मियाँ की सिट्टी पिट्टी गुम। बेचारे सोच में पड़ गए, क्या करें क्या ना करें, क्या करें क्या ऐसा बनाएं। उन्होंने धोया, छाना, काटा, छीला, उबाला, पकाया, थोड़ा भूना, थोड़ा ताला, न पूछो क्या क्या न किया, फिर भी कुछ बन के न दिया। उदास हो गए। सामने चूल्हा जल रहा था, चूल्हे पे कढ़ाई थी, कढ़ाई में तेल खौल रहा था और लच्छन मियाँ को समझ ना आए कि क्या बनाए। अचानक उन्होंने एक भगोना, एक पतीला उठाया, उसमें डाला चावल का आटा, दाल का आटा, थोड़ी सी दही, थोड़ा सा हींग, काली मिर्च, नमक, धनिया, थोड़ा सा पुदीना, और उसे कलछी से हिलाना शुरू किया। घोल को और ज्यादा मिक्स करना शुरू किया, एक बैटर बनाना शुरू किया। अब लच्छन मियाँ बहुत थके हुए थे, पूरी रात सोई नहीं थे, सुबह के 3 बज रहे थे। उन्हें पता ही नहीं चला कब वो घोल बनाते बनाते सो गए। सुबह के 4:30-5 बजे के बीच मुर्गे ने बांग दी। मुर्गे की बांग को सुनकर कुत्ता जागा, कुत्ता झपटा बिल्ली के ऊपर, बिल्ली लपकी चूहे के ऊपर, चूहा कूदा लच्छन मियाँ के सर पर। लच्छन मियाँ की नींद खुली, हड़बड़ाहट में उनके हाथ से कलछी उछली, कलछी में जो घोल का पेड़ा था वो गिरा कढ़ाई में और तड़क तड़क तड़क, भड़क भड़क भड़क, छिटक छिटक छिटक, तड़क छिटक भड़क, भड़क छिटक तड़क, छुन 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 छुन, उसने तलना शुरू कर दिया। और लच्छन मियाँ बस देखे जा रहे थे। और जब वो पेड़ा भूरे रंग का हो गया, लच्छन मियाँ ने उसे कलछी से बाहर निकाला।
छाना, प्लेट में रखा, सूंघ के देखा, बड़ी अच्छी महक आ रही थी और उन्होंने एक छोटी सी चुटकी बनाई, उस पेड़े से काटी, मुंह में डाली। दूसरी चुटकी ली, फिर एक बड़ा सा निवाला लिया, बाहर से कुरकुरा और अंदर से अंदर पूरा पेड़ा खा गए। और लच्छन मियां को लगा कि इससे बेहतर क्या हो सकता है कि ये आज नाश्ते में शाही मेज पर यही परोसे। बड़ी सी तश्तरी लाए, उसमें खूब सारे वैसे पेड़े भुने हुए जो बैटर उन्होंने बनाया था उसके, वो उसमें धरे और मेज पे जाकर रख दिए। अब नाश्ते की मेज पे राजा जी आकर बैठे, रानी आकर बैठी और साथ ही में आकर बैठा वो नकचढ़ा राजकुमार। अब रानी ने उन पेड़ों को देखा और लच्छन मियां को ऐसे सवाल भरी निगाहों से देखा कि ठीक तो बना है ना। बेचारे लच्छन मियां क्या करते, वो नीचे नजरें झुकाकर एक तरफ को खिसक गए। फिर उन्होंने एक छोटी सी प्लेट ली, उसमें एक पेड़ा उठाया और राजकुमार के सामने रखा। राजकुमार ने पहले तो उस पेड़े को सूंघा, फिर एक चुटकी बनाई, काटा, मुंह में डाला, दूसरी चुटकी ली, फिर एक बड़ा निवाला लिया, ये तो अच्छा है, पूरा पेड़ा खा गए। फिर दूसरा लिया, बहुत अच्छा है, तीसरा लिया, बहुत अच्छा है। अब राजा रानी हैरान, उन्होंने कभी अपने राजकुमार को इतने चाव से, इतने शौक से कोई चीज खाते नहीं देखी थी। राजा ने पूछा, कैसा है राजकुमार? और हमारे राजकुमार जिनके मुंह में बहुत सारे पेड़े भरे हुए थे, वो कहना चाह रहे थे वंडरफुल। अब चूंकि मुंह भरा था, उनके मुंह से निकला wonderful, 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 very wonderful. और राजा जी ने कहा, सही बात, इस लजीज व्यंजन का नाम आज से बांडा, हमें भी तो बांडा, हम भी खाएंगे बांडा। एक एक बॉन्डा राजा ने लिया, रानी ने लिया और वहीं पर उनके हाथ और उनकी जुबान रुकी नहीं। इतने पसंद आए सबको बॉन्डा कि राजा ने शाही खानसामा यानी कि लच्छन मियां को आदेश दिया, आज दोपहर में भी बौंडा ही सर्व करना। दोपहर में बौंडा खाया, उसके बाद शाम में जब चाय का वक्त आया तब भी बौंडा खाया, रात में खाने में भी बौंडे की रिक्वेस्ट की गई। सुबह दोपहर शाम रात बौंडा बौंडा बौंडा, सुबह दोपहर शाम रात बौंडा बौंडा बौंडा, हाय बौंडा बौंडा बौंडा। 5 दिनों के बाद महल में शाही दावत रखी गई। महल में काम करने वाले सारे लोगों को बुलाया गया, राजा रानी के परिचितों को भी बुलाया गया, और वहां भी क्या सर्व किया गया? बौंडा। सबने बौंडा बहुत खुश होकर खाया, तृप्त होके घर गए। पर बात क्या यहीं पर रुकने वाली थी? लच्छन मियाँ यानी शाही खान सामे के एक दोस्त थे, उसने लच्छन मियाँ से बौंडा बनाने की विधि रेसिपी ले ली, अपने घर जाकर बनाया, पड़ोसियों को खिलाया, पड़ोसियों को भी बहुत पसंद आया। धीरे धीरे करते करते बौंडा पूरे राज्य में प्रसिद्ध हो गया, हर घर में बनने लगा बौंडा। हलवाई की दुकान पे, ढाबे पर, रेस्टोरेंट पे सर्व होने लगा बौंडा। छोटा बौंडा, बड़ा बौंडा, मीठा बौंडा, खारा बौंडा, ऐसा बौंडा, वैसा बौंडा, कैसा कैसा बौंडा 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 बौंडा। अब 2 महीने के बाद जब सबने रोज सुबह दोपहर शाम रात को बौंडा खाए तो क्या हुआ होगा? सब लोग खुद फूल के वो बौंडा जैसे हो गए, और हमारा जो नकचढ़ा राजकुमार था वो खुद बौंडा जैसा हो गया। अब इसके साथ एक चैलेंज, एक मुसीबत आई, वो ये कि लोग इतने फूल गए थे, इतने फैल गए थे, बौंडा जैसे हो गए थे कि उनके अपने घर छोटे पड़ने शुरू हो गए। वो घर के अंदर घुसे कैसे, ऐसे में समस्या आ गई। दरवाजे थे चौकोर और वो लोग थे गोल, तो किसी तरीके से अपने आप को सरकाते खिसकाते घर के अंदर घुसाते थे। तो एक सोल्यूशन निकाला गया, वो ये कि उन्होंने दरवाजों के साथ साथ घर भी गोल बनाने शुरू कर दिए। यानी कि लोग गोल, महल गोल, घर गोल, दुकान गोल, सब गोल, सब बौंडा बौंडा, और उस जगह का नाम पड़ गया बौंडा पल्ली। सब लोग खुश रहते थे, बौंडा खाते थे और गाना गाते थे, अपनी धुन में रहते थे। अब धीरे धीरे ये बात इस राज्य से बाहर पहुंची। दूसरे राज्य के राजा ने सोचा, भाई ऐसी क्या बात है कि बौंडा पल्ली के लोग इतने मस्त फले फूले सामरी और मेरे राज्य के लोग सूखे मरियल कांगड़ी।
पता किया जाए, हमला किया जाए। तो दुश्मन राजा ने बौंडापल्ली पे हमला कर दिया। हल्ला बोल। अब इधर बौंडापल्ली का राजकुमार जो राज्य में अपने दरबार में हमेशा बौंडा खाता रहता था, उसे इस बात की खबर नहीं थी। जब दुश्मन सैनिक नजदीक आने लगे तो सेनापति ने जाकर राजकुमार को खबर दी।
राजकुमार जी, राजकुमार जी, दुश्मन सेना ने हमला कर दिया है, वो किले के बहुत नजदीक पहुंच गए हैं, बताइए हम क्या करें?
राजकुमार ने कहा, हमारे सैनिकों को बुलाया जाए।
अरे हमारे सैनिक तो इस हालत में नहीं है कि चल सके।
मैं कुछ नहीं जानता, हमारे सारे सैनिकों को बुलाओ। अब सारे के सारे सैनिक आए। अब सैनिक भी बौंडा खा खा के खुद बौंडे जैसे वो फूल गए थे। तो हाफते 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 दरबार में पहुंचे। अब राजकुमार ने जब अपनी सेना देखी गोल गोल, तो वो भी सोच में पड़ गया, भाई कैसे वो दुश्मनों का सामना करेगा। तो राजकुमार ने कहा, हम किले की छत पे जाएंगे और छत पे जाके पहले जायजा लेते हैं, देखते हैं कि क्या स्थिति है। अब राजकुमार ऊपर ऊपर, पीछे सेनापति, सेनापति के पीछे सारे सारे सैनिक, सब पहुंचे किले की छत पर। अब किले की छत से राजकुमार ने नीचे झांका, नीचे झांका तो हैरान हो गया कि दूर दूर तक दुश्मन सैनिकों का सैलाब। यूं तो थे दुबले मरियल मारे, पर संख्या में थे बहुत सारे। यही बात नहीं रुकती थी बस, तीखे पैने हथियार थे उनके न्यारे। घोड़ा, हाथी, तोप, मोर्टार, क्या कुछ नहीं था उनके पास यार। हालत हो गई पस्त। राजकुमार पड़े थे सोच में। इतने में लच्छन मियां यानी कि शाही खान सामा पीछे से आया। उसकी हाथ में थी एक बड़ी सी तश्तरी, तश्तरी में थे बहुत सारे बौंडा। और शाही खान सामे ने कहा, राजकुमार जी मैं बौंडा लेकर आया हूँ। बौंडा का नाम सुनते ही राजकुमार तेजी से पलटा। अब वजन इतना था कि वो अपने आप को संभाल नहीं पाए। लड़खड़ाए, डगमगाए, गेंद की तरह उछले, लुढ़के, टप्पा खाकर नीचे सैनिकों पे जा गिरे। सेनापति को लगा, अरे राजकुमार का यही तो आदेश है। सेनापति ने अपने सब सैनिकों को आदेश दिया,
राजकुमार का मतलब है कि आप सब गेंद की तरह उछलो, कूदो और नीचे टपको।
सारे सैनिकों ने ऐसा ही किया, अपने आप को समेटा, लपेटा, गेंद सा बनाया, उछाला और टप्पा खा खा के नीचे सैनिकों पर गिरे। टपक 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 टपक। नीचे खड़े सैनिकों को समझ में नहीं आया कि ये ऊपर से क्या आ रहा है, ये तोप के गोले हैं, ये राक्षस है, ये भाई बला क्या है। पर बोंडापल्ली के सैनिक गेंद बनकर उछल रहे थे, टप्पा खाकर नीचे गिर रहे थे और सैनिकों को धाराशायी कर रहे थे। रपट रपट रपट, टपक टपक टपक, धमक धमक धमक, रपट रपट रपट, टपक टपक टपक, धमक धमक धमक, धमक टपक रपट रपट टपक, धमक धमक टपक रपट रपट टपक धमक। इधर गिरे बोंडापल्ली के सैनिक, उधर पस्त हुए दुश्मन सैनिक। इधर टपके बोंडापल्ली के सैनिक, इधर ध्वस्त हुए दुश्मन सेना के घोड़े। इधर टपके बोंडापल्ली के सैनिक और उधर पिचके तोप और मोर्टार। बस सैनिक टपके जा रहे थे और नीचे खड़ी लीन मीन सेना धाराशायी होती जा रही थी। आधे घंटे के बाद राजकुमार जो सबसे पहले नीचे टपके थे उठे। उन्होंने अपना ताज संभाला और उन्हें लगा कि उन्हें तो भूख लगी है और उन्होंने right in the middle of the battlefield चिल्लाकर कहा, मुझे भूख लगी है, बॉन्डा लाए जाए। इतना कहना था कि शाही खान सामा यानी कि लच्छन मियां आगे आगे आए, पीछे पीछे उनके असिस्टेंट्स की कतार, सबके हाथ में थे एक एक थाल और थाल में थे ताजे ताजे गरम गरम बॉन्डा। और अब सोचिए क्या हुआ, बैटलफील्ड में युद्ध छोड़कर राजकुमार, राजा, दुश्मन राजा, सैनिक, बोंडापल्ली के सैनिक सब बैठ के खाने लगे बॉन्डा। युद्ध गया तेल लेने और सबने खाने शुरू कर दिए बॉन्डा। वहां पर शुरू हो गई दावत और सबने नारे लगाए, बोंडापल्ली जिंदाबाद, बोंडापल्ली जिंदाबाद। <laughs> कहानी यहाँ पर खत्म हो गई। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी और आपको कैसी लगी ये कहानी हमें ज़रूर बताइएगा। और एक छोटा सा काम भी आप चाहें तो कर सकते हैं, वो ये कि खाने की ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है और कौन सी ऐसी चीज़ है जो मम्मी ज़बरदस्ती खिलाती हैं। उन दोनों चीज़ों के चित्र बनाओगे। एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा पसंद है, एक चीज़ जो ज़बरदस्ती खिलाई जाती है, उनके चित्र बनाओ।
IVN के पेज पर भेजो या अपने पेज पर लगाओ, अपलोड करो और Integrated Volunteers Network या IJ Kakehashi services private limited को उसमें टैग करो और हमें देख के अच्छा लगेगा और अपनी राय ज़रूर देना। मुझे बहुत मज़ा आया ये कहानी सुना के और मुझे अब थोड़ी सी भूख भी लगाई है। बौना तो नहीं, मैं कुछ और ज़रूर खाऊंगी। शाम का वक्त है, अगर आप शाम के कुछ स्नैक खाते हैं तो कुछ हेल्दी स्नैक खाइएगा और ये कहानी हो सके तो और लोगों को भी सुनाइएगा। So once again a very big, very big thank you to Integrated Volunteers Network and IJ Kakehashi Services Private Limited. Thank you so much. I'll meet you again. Keep telling and sharing the joy of studies. Bye bye.